हे गाइस तो कैसे हैं आप सब? Welcome back to twinturbo. तो अब धीरे धीरे इंडिया के अंदर सेडान्स का ट्रेंड वापस आता जा रहा है। वॉक्सवैगन की वर्टेस और स्कोडा की स्लाविया के बाद अब हमें टाटा की प्रीमियम सेडान कार पेरेग्रीन देखने के लिए मिलेगी। कब तक टाटा पेरेग्रीन लॉन्च होगी, किस प्राइस पॉइंट पे आएगी, कैसे लुक्स, फीचर्स और इंजन स्पेसिफिकेशंस इसके अंदर हमें देखने के लिए मिलेंगे, सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो गाइस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। सबसे पहले टाटा पेरेग्रीन के एक्सटीरियर डिज़ाइन, डायमेंशंस और प्लेटफॉर्म के बारे में बात करें तो ये गाड़ी हमें अल्फा आर्क प्लेटफॉर्म के ऊपर बेस देखने के लिए मिलेगी। ये प्लेटफॉर्म बहुत ज़्यादा एजाइल होने के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा सेफ भी है। पेरेग्रीन की लेंथ हमें 4450 mm, विड्थ 1750 mm और हाइट 1500 mm तक की देखने के लिए मिल जाएगी। वहीं इस गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस में 170 mm तक की देखने के लिए मिलेगी, जो कि एक सेडान के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। साथ ही में इस गाड़ी के अंदर हमें अल्फा आर्क प्लेटफॉर्म का सिग्नेचर फीचर यानी कि 90 डिग्रीज ओपनिंग डोर्स भी देखने के लिए मिलेंगी। पेरेग्रीन टाटा के सिग्नेचर डिज़ाइन लैंग्वेज को फॉलो करेगी। फ्रंट में इस गाड़ी के अंदर हमें काफ़ी ज़्यादा शार्प डिज़ाइन के साथ में DRLs, projector LED headlamps, cornering lamps के साथ में और टॉप मॉडल तक इसके अंदर हमें फॉग लैम्प्स भी एलईडी देखने के लिए मिलेंगे। एडिशनली इस गाड़ी की लेंथ की वजह से इसके फ्रंट में हमें फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे। बात करें रियर की तो रियर में हमें इस गाड़ी के अंदर बहुत ही यूनिक डिज़ाइन के साथ में split LED tail lamp cluster देखने के लिए मिलेगा, रियर पार्किंग लाइट्स और रियर फॉग लैम्प्स के साथ में। इस गाड़ी के रियर के अंदर हमें roof mount spoiler, defogger, reverse parking sensors, reverse parking camera with dynamic guidelines और रिफ्लेक्टर्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे। बात करें पेरेग्रीन की साइड प्रोफाइल की तो इस गाड़ी के अंदर हमें आर सिक्सटीन इंचेस के डायमंड कट एलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलेंगे, जिनका डिज़ाइन टाटा सफारी के एलॉय व्हील्स से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर रहने वाला है। ओ आर वी एम्स के नीचे हमें 360 डिग्री असिस्ट के कैमराज भी देखने के लिए मिलेंगे। बात करें इस गाड़ी के रूफ की तो रूफ के ऊपर हमें एक इलेक्ट्रिक सनरूफ देखने के लिए मिलेगा, जो कि एंटी पिंच और रेन सेंसिंग के साथ में आएगा। साथ ही में इसके रूफ के ऊपर हमें एक शार्क फिन एंटेना प्रोवाइड करवाया जाएगा, जो कि इस गाड़ी की लुक्स और एरोडायनेमिक्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर देगा। ओवरऑल टाटा पेरेग्रीन देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव रहने वाली है। वहीं बात करें इस गाड़ी के इंडिया के अंदर कंपटीशन की तो इस गाड़ी का टफ कंपटीशन रहने वाला है Maruti Suzuki Ciaz, Volkswagen Virtus, Skoda Slavia, Hyundai Verna और होंडा सिटी जैसी प्रीमियम सेडान कार से। आगे बढ़ते हुए टाटा पेरेग्रीन के पावर ट्रेन ऑप्शंस के बारे में बात करें कि इस गाड़ी के अंदर हमें कौन-कौन से इंजन्स देखने के लिए मिलेंगे और उनकी स्पेसिफिकेशंस क्या रहेंगी, तो इसके अंदर हमें तीन इंजन ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, जिनमें सबसे पहला रहेगा 1.5 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन। ये पेट्रोल इंजन 4 सिलेंडर रहने वाला है और ये हमें 150 bhp के आसपास की पावर निकाल के देगा। दूसरा इसके अंदर हमें देखने के लिए मिलेगा 1.5 litre 4 cylinder Kryotec turbo diesel engine. ये हमें 108 के आसपास की पावर निकाल के देगा और टॉर्क भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन निकाल के दे देगा। लास्टली इस गाड़ी के अंदर हमें देखने के लिए मिलेगा 1.5 लीटर हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जो कि हमें बहुत ज़्यादा बढ़िया फ्यूल एफिशिएंसी निकाल के देने वाला है। हाइब्रिड के साथ इस गाड़ी के अंदर हमें कई सारे मोड्स भी देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि पावर मोड, इकोनॉमी मोड और totally EV mode. Transmission options के बारे में बात करें तो इसके अंदर हमें सिक्स स्पीड मैनुअल, एएमटी और डीसीटी गियरबॉक्स देखने के लिए मिल जाएगा। आगे बढ़ते हुए tata peregrin के इंडिया के अंदर LAUNCH DATE और प्राइसिंग के बारे में बात करें तो इस गाड़ी का एक्सपेक्टेड प्राइस हमें 8 लाख से लेकर 16 लाख तक का देखने के लिए मिल जाएगा और ये प्राइसेस एक्स शोरूम रहने वाले हैं। और LAUNCH DATE के बारे में बात करें तो कई सारी न्यूज़ और रूमर्स के मुताबिक peregrin अभी प्रोडक्शन फेज में चल रही है, तो इस गाड़ी की हम LAUNCH DATE एक्सपेक्ट कर सकते हैं 2023 के मिड तक। आगे बढ़ते हुए tata peregrin के इंटीरियर फीचर्स के बारे में बात करें तो गाड़ी इंटीरियर से बहुत ज़्यादा बेहतरीन बनाई जाएगी। सबसे पहले इंटीरियर इसका हमें डुअल टोन की फिनिश के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। अपॉल्स्ट्री भी हमें लेदर तक की देखने के लिए मिलेगी। इस गाड़ी के अंदर हमें फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील देखने के लिए मिलेगा टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट्स के साथ में, जिसके ऊपर मोस्ट एक्सपेक्टेड हमें टाटा का नया लोगो देखने के लिए मिलेगा। इस गाड़ी के फ्रंट में भी हमें टाटा का नया लोगो एक्सपेक्टेड है कि देखने के लिए मिलेगा। स्टीयरिंग व्हील के ऊपर हमें स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स और अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल भी प्रोवाइड करवाया जाएगा। गाड़ी के अंदर हमें हेडसअप डिस्प्ले का ऑप्शन भी देखने के लिए मिलेगा। बात करें इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो top of the line variant तक इसके अंदर हमें 7 इंचेस का फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिलेगा। ये काफ़ी ज़्यादा डिटेल रहने वाला है और इसका रेजोल्यूशन भी काफ़ी अच्छा खासा हमें देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं इसके अंदर जो अलग-अलग मोड्स हमें दिए गए हैं उनके हिसाब से अलग-अलग थीम्स भी इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर हमें दी जाएगी। आगे बढ़ते हुए इंफोटेनमेंट के बारे में बात करें तो गाड़ी के अंदर हमें 8 स्पीकर सिस्टम देखने के लिए मिलेगा। 10 इंचेस की फ्लोटिंग टच स्क्रीन इसके अंदर आएगी, जिसमें सभी तरह की कनेक्टिविटीज़ हमें प्रोवाइड करवा दी जाएंगी, जैसे कि Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth और ऑक्सिलरी। एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले हमें वायरलेस के साथ देखने के लिए मिलेंगे। इस इंफोटेनमेंट में हमें आयरा मोबाइल कनेक्टेड टेक्नोलॉजी भी देखने के लिए मिलेगी, जिसमें हमें last top speed, last location और जियो फेंसिंग जैसे कई सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। ये 10 इंचेस की टच स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और लैग फ्री रहेगी और इसका रेजोल्यूशन भी हमें बहुत ज़्यादा अच्छा देखने के लिए मिल जाएगा। इस गाड़ी के अंदर हमें डुअल जोन एसी देखने के लिए मिलेगा ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल्स के साथ में। ग्लो बॉक्स भी हमें कूल प्रोवाइड करवाया जाएगा। Top of the line variant तक एम्बिएंट लाइटिंग भी ये गाड़ी सपोर्ट करेगी। फ्रंट में हमें ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के साथ साथ रेन सेंसिंग वाइपर्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ऑटो डिम के साथ आईआरवीएम और ओआरवीएम्स ऑटो फोल्ड इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट्स के साथ में हमें देखने के लिए मिलेंगे माउंटेड इंडिकेटर्स के साथ।
फ्रंट की दोनों सीट्स हमें वेंटिलेशन के साथ देखने के लिए मिलेंगी, जो कि सिक्स वे एडजस्टेबल रहने वाली है मेमोरी फ़ंक्शन के साथ में। ड्राइवर और को पैसेंजर के लिए हमें स्लाइडिंग आर्मरेस्ट, कप होल्डर्स और वायरलेस चार्जर देखने के लिए मिलेंगे। गाड़ी की लेंथ और हाइट अच्छी खासी होने की वजह से रियर के पैसेंजर्स के लिए हमें लेग रूम और हेड रूम काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने के लिए मिल जाएगा। एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में इसकी रियर की सीट्स आएँगी, जिनके अंदर हमें इंटीग्रेटेड आर्मरेस्ट देखने के लिए मिलेगा ट्विन कप होल्डर्स के साथ में। रियर के पैसेंजर्स के लिए हमें सेपरेट एसी वेंट्स के साथ साथ चार्जिंग सॉकेट्स भी प्रोवाइड करवाए जाएँगे। बात करें रूफ के फीचर्स की तो इंटीरियर में रूफ के ऊपर हमें सनग्लास होल्डर्स, केबिन लाइटिंग और इलेक्ट्रिक सनरूफ देखने के लिए मिलेगा एंटी पिंच और रेन सेंसिंग के साथ में। बूट के अंदर भी हमें फाइव पैसेंजर्स के हिसाब से more than enough boot space provide करवा दिया जाएगा। ये गाड़ी पूरी तरह से कीलेस रहेगी, push button start stop support के साथ में। वायरलेस स्मार्ट की इसके साथ हमें प्रोवाइड करवा दी जाएगी। ड्राइवर साइड हमें कई सारे कंट्रोल्स देखने के लिए मिलेंगे। ओवरऑल इस गाड़ी के इंटीरियर का लुक, फील, कंफर्ट और ड्राइविंग डायनेमिक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हुए टाटा peregrin की सेफ्टी के बारे में बात करें कि इस गाड़ी से हम कैसी सेफ्टी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो सबसे पहले इसको अल्फा आर्क प्लेटफॉर्म के ऊपर बनाया गया है। इस प्लेटफॉर्म के ऊपर हमें पहले दो कार्स देखने के लिए मिली हैं, पहली टाटा एल्ट्रोज और दूसरी टाटा पंच। ये दोनों ही कार्स एनकैप के अंदर फाइव स्टार की सेफ्टी रेटिंग ला चुकी हैं, तो कुछ ऐसा ही हम peregrin से भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसके अंदर हमें बेसिक सेफ्टी फीचर्स सभी देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि इंटीरियर में इसके अंदर हमें सेवन एयरबैग्स तक देखने के लिए मिल जाएंगे, ISOFIX seat mounts, three point seat belts और इसके अंदर मोस्ट एक्सपेक्टेड हमें all four disc brake standard में देखने के लिए मिलेंगे। इसके अंदर एडिशनल फीचर्स में हमें front parking sensors, reverse parking sensors, reverse parking camera with dynamic guidelines और 360 डिग्री पार्क असिस्ट के साथ में हमें कैमरा देखने के लिए मिलेगा। एडवांस फीचर्स के बारे में बात करें तो गाड़ी के अंदर हमें ABS, EBD, ECS, traction control, hill start assist, hill hold assist, roll over mitigation, engine immobiliser, TPMS, cornering ABS जैसे कई सारे बढ़िया बढ़िया फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे। बाकी गाइस tata peregrin के बारे में आप सबका क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप लोग चाहो मैं किसी पर्टिकुलर कार या फिर टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। बाकी गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope so video आप सबको पसंद ज़रूर आई होगी। अगर ये वीडियो आप सबको पसंद आई तो एक लाइक कर देना और मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो के अंदर।